किसान मज़ूर संग बागपत के 60 किसानों के प्रतीनिधी मंडल ने केंद्रे कृषी मंत्री नरेंदर सिंग तोमर से एक कृषी भवन में मुलाकात की जिसके बाद केंद्रे कृषी मंत्री नरेंदर सिंग तोमर ने राहूल गांधी पर निशारा साथते हुए कहा कि अगर राहूल गांधी चिन्तित होते तो जब उनकी सरकार सत्ता में थी तब वो किसानों के लिए कुछ करते कॉंग्रेस हमेशा ही किसान विरोधी रही है राहूल गांधी जो कुछ बोलते हैं उसको कांग्रेस भी गंबीरता से नहीं लेती देश का तो सबाली नहीं उठता है और आज वो जब राश्टपती महुदय के पास बिरोध व्यक्त करने के लिए गए तो मुझे ये सब किसान खड़े हुए हैं मैंने इनसे पूछा तो उन्होंने का कोई दसकत कराने नहीं आया कांग्रेस का अदमी और किसी किसान ने दसकत नहीं कियें दूसरा अगर राउल गांधी को इतनी किसानों की चिंता थी तो जब उनकी सरकार थी तो सरकार के माध्यम से कुछ न कुछ किसानों के लिए कर सकते थे कांग्रेस का हमेशा से चरिद्र किसान विरोधी रहा है